हेलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग आज है हमारा वेट लूस जर्णी का थी तीसरा दिन पाने में पी चुकी हूं मेथी का यू बहुत पहले पियते तो उस टाइम व्यूडियो नहीं बनाया यह अब नारेल पानी अब बजे हुए है आठ में चाय की ज़रे नारेल पानी ले ल अब हो गया हमारा ब्रेकफास्ट टाइम यह मैंने जो नारेल पानी प्या था उसमें से मलाई निकाली है घर पे निकाली थी तो यह मलाई अब हम ब्रेकफास्ट में लेंगे अब टाइम हो रहा है साड़े 9 पॉने दस का इस बीच हो रहा है तब तक वीडियो बनाऊंगी पॉने दस हो जाएंगे और मैं यह मलाई लूँगी अगर उसके बाद मुझे थोड़ा बहुत भूग लगती है तो मैं क्या करूंगी कुछ थोड़े से चने या फिर ताल मखाने ले लूगी अगर नहीं लगती है तो सीधा हम लंच के टाइम में लेंगे अब टाइम हो गया है साड़े ग्यारा का मुझे भूख लगी है मैं क्या करूंगी एक सेंट्विच बनाऊंगी और इसके लिए मैंने क्या लिया है टमाटर और खेले और कुछ भी नहीं लेना मुझे बशले नहीं चैप नहीं तो इस बीज निकालती है टमाटर में और आप आप यह तो जरा सा है तो पर खोड़ना तो हो भी सकते हैं ठीक है खीरे और टमाटर और ब्रेट मैंने इसमें कोई ओल नहीं लगाया है बस ऐसे में इसको घ्रील कर लोगी मेर पास यह सेंट्विच म इसके अंदर इसको हमने ग्रील कर लिया है यह हमारा सेंड्वीच बन गया है वह भोच अदा गरम है यह आप क्या कर सकते हो अपनी ग्रीन टी ले सकते हो और इसको अपनी ग्रीन चटनी के साथ खा सकते हो चटनी आपने जो भी बनाई हो नारियल वाली बनाई हो ग्रीन बनाई हो रेड चिली वाली बनाई हो जो भी आपका जी करें उसके साथ खा सकते हो के अब मिलेंगे हम अपने अब टाइम हो गया हमारे डीनर का ये मेरे पास स्प्राउट्स है ये देखो इसमें से स्प्राउट्स आ चुके हैं और ये कुछ मेरे पास स्वीट कॉन बचे हुए थे मैंने वह भी स्केंदर डाल दिया है दोनों ही हेल्दी है और लंच में हम क्या करने वाले मर्जी आपकी चाहे तो अपना चिला ले सकते है मैं नील होगी मैं इसमें प्याज टमाटर डाल ले है आप बोड़ भी सबजिस के अंदर डाल सकते जरूर नहीं आप प्याज टमाटर ही डाले और इनको मिक्स करें है इसमें कितना कलरफूल है कितना अच्छा लग रहे हैं अब इसमें आ मिर्ची मेन चाहिए आपको लेगता है आपको मिर्ची चाहिए तो आप ग्रीम चीली इसके अंदर डाल सकते हैं थ्सके अंदर नमक डाल सकते हैं थोड़ा सा जादा नहीं थोड़ा सा नमक डाल दीजिए यह हमारा आज का लंच तयार हो गया है काफी अच्छा है काफी हड़ीती है आपके लिए कोई की नुक्षान नहीं करने वाना है और आप इसे खा सकते हैं यह बिल्कुल रेडी है तो हमारा लंच बनके तयार है अब क्ल बोगता है तो आप क्या खरेंगे एक फ्रूट ले सकते हैं आप बनाना ले लिजिए आप नास पाती ले जिए तो मैं उसको एड़न नहीं करूंगे आज की वीडियो में और आप लोगों को भूख लग रहें तो आप कोई बनाना नास पाती को या पे पाल एक ले अब मिलेंगे सिधा हम डिनर टाइम पर के अब हो गया हमारा डिनर टाइम और हम क्या करने वाले जो मैंने दो फैर में स्प्राउड लिये थे वो मेरे बच गए तो मैं उन्हीं को क्या करूंगी वेस्तों करना ही नहीं है ठीक है कि लेट लशन एक मिर्ची अज मैंने क्या नई डाला अद्रक नहीं डालनी टीक है मन नहीं है अद्रक के जगें हम अज़वान कि यूज कर लेंगे तैंटी कि अभी पीच लेते हैं इसमें थोड़ा सा पानी डालेता है पानी में कोई ऐसे चम्मच बगरा या कप बगरा यूज निकाल लिया है अब हमेशा करते हैं वैसे ही निकालना है वेजिस मिलानी है इसके अंदर ही आप जिले की जगे कुछ टिक कि वेघर बना सकती है इसकी ठोड़ा सब रख के प्याज थोड़ी सी प्याज भी में इसके एंदर डाल लोगी अब मुझे थोड़ा सा इसमें अज़वान डालना है नमक टोर्टा है तो वह मैं डाल लेक्ते हैं अजवान बिल्गूल थोड़ासा डालेंगे, मेरे गिला हात है तो फैल यह थोड़ासा जाला है प्षाला प्षाला दीख रहा था ज्यादा नहीं डाला है थोड़ासा चूटकी भर इसमें नमग डालेंगे आपको लग रहा थोड़ा सा गाड़ा है तो हलका से इसमें पानी मिला सकते हैं धही मिला सकते हैं पर डिनर है रात का तो धही मत मिलाना कि भुजरे नथिम कभूकर थो पेडल हमारा तयार है कि घएस को हम अन करेंगे गर्णि करें कि करेंगे आप मेरे साथ छल रहे हैं तो आपको पता हो रहा कि थोड़ा सा गी डालना रहे नया देशी दो प्तेर फाला जए और उसे कुछ नहीं घाना पानी होता है तो इस तरीके से आवाज करता है तो यह कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह हमने फैला दिया है साथ में हम अपनी गैस को कम कर लेंगे और इसके उपर से आख रहेंगे हम लीड लगा देंगे जो हमेशा लगाते आए हैं तक यह बाद में आसानी से उठ जाए यह चिपके ना इसलिए हम यह लीड लगाते हैं यह देखो काफी बन चुका है अब हमें से क्या करेंगे धीरे धीरे करके पलट देंगे ठीक है जिसे हमेशा पलटते आए वैसे ही पलट दिया है थोड़ा सा शाप्पा हो गया था पलटते वाद बट मैनेस हो गया है ओके चीला बन गया है थोड़ा मुस्की रुआ इसको बनाने में क्योंकि जो हमारी दाल थी वो थोड़ी कम थी वैजिस जादा थी तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत वाय वैसे बन चुका ह बिल्कुल इसको उठाने में थोड़ा प्रोब्ला हुआ इस तरीके से तब ये तैयार है हमारा चीला तो डिनर हमारा बन के तैयार हो गया है ये मेरे पास थोड़ी सी सबजी है अर्वी की बिल्कुल मसाले की नहीं है थोड़ी से खीरे है और एक हमारे पास चीला है बना रहा है इसलिए कि आज दुबारा क्या दिखाना बना के तो यह हमारी प्लेट बिल्कुल तयार है यह काफी हमारा अगर अब टाइम हो रहा है साथ बज रहे हैं अगर हम इसे अब करते हैं इस डिनर को तो हम साड़े आठ बजे तक एक गिलास दूद ले सकते हैं अगर भ लोगई अब हम तयाई करेंगे को तुबारी दूद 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 हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमें सस्क्राइब करें हमारे चैनल को आगे बढ़ाए ताकि लोग इसे देख सके आपके फैमिली में कोई भी इस तरह का बंदा जो हेल्दी है जो अपना वेट कम करना चाता है उसके साथ वीडियो को शेयर करें क्योंकि वो भी हमारे साथ साथ इस जरनीम को आगे बढ़ सके